Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में नागार्जुनीकोंडा का स्तूप और धामेक का स्तूप के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियोज में हमने अमरावती का स्तूप, सांची का स्तूप, इन स्तूपों के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके वो जो सांची के वीडियो और जो आपके अमरावती स्तूप के वीडियो हैं उनको देखिएगा, आपको एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण जानकारी वहाँ पे प्राप्त होगी। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, Facebook पे आप लाइक और शेयर करें ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस प्राप्त हो सके और आपके दोस्तों तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच सके। ठीक है, बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप नई जानकारी प्राप्त कर सकें। एग्जाम की दृष्टि से हमारे वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, अतः पढ़ते हैं हम नागार्जुनीकोंडा एवं धामेक का स्तूप। ठीक है, तो देखिएगा, पहले है नागार्जुनीकोंडा का स्तूप। अमरावती से पचानवे किलोमीटर की दूरी पर उत्तर में स्थित नागार्जुन पहाड़ी, जो कृष्णा नदी के तट पर तीसरी शताब्दी ईस्वी में स्तूपों का निर्माण किया गया था, जिसे नागार्जुनीकोंडा स्तूप कहा जाता है। यहाँ इक्ष्वाकुवंशी राजाओं की राजधानी थी, जो सातवाहनों के उत्तराधिकारी थे। नागार्जुनीकोंड स्तूप का एक अन्य नाम विजयपुरी कोंड भी है। इक्ष्वाकुवंशी शासक ब्राह्मण धर्म के अनुयायी थे, किंतु उनकी रानियों की अनुरक्ति बौद्ध धर्म में भी थी। बौद्ध धर्म के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। इन्हीं की प्रेरणा से यहाँ स्तूपों का निर्माण करवाया गया। इक्ष्वाकु नरेश मराठी पुत्र वीर पुरुष दत्त के शासनकाल में महास्तूप का निर्माण एवं संवर्धन हुआ। उसकी एक रानी बप्पी सिरिनिका के एक लेख से महाचैत्य का निर्माण पूरा किए जाने की सूचना मिलती है। महास्तूप के साथ साथ बौद्ध धर्म से संबंधित अन्य स्मारकों एवं मंदिरों का निर्माण भी हुआ। रानियों द्वारा निर्माण कार्य के लिए नवकर्मिक नामक अधिकारियों की नियुक्ति की गई थी। सर्वप्रथम 1926 ईस्वी में लांगहर्स्ट नामक विद्वान ने यहाँ के पुरावशेषों को खोज निकाला था। तत्पश्चात 1927 से उन्नीस सौ उनसठ के बीच यहाँ कई बार उत्खनन कार्य हुए। फलस्वरूप यहाँ से अनेक स्तूप, चैत्य, विहार, मंदिर आदि प्रकाश में आए हैं। तो स्तूप किसे कहते हैं, चैत्य किसे कहते हैं, विहार, मंदिर, इन सब के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। तो प्लेलिस्ट में इन सब की इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। ठीक है, नागार्जुनीकोंड से लांगहर्स्ट को नौ स्तूपों के ध्वंसावशेष प्राप्त हुए थे, जिनमें से चार पाषाण पट्टियाओं से से जड़े गए थे। नागार्जुनीकोंड से जो स्तूप मिलते हैं वे अमरावती के स्तूप से मिलते जुलते हैं। अमरावती स्तूप के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। यहाँ का महास्तूप गोलाकार था। इसका व्यास 106 फुट तथा ऊंचाई लगभग 80 फुट थी। भूतल पर 13 फुट चौड़ा प्रदक्षिणा पथ था, जिसके चारों ओर वेदिका थी। स्तूप के ऊपरी भाग को कालांतर में उत्कीर्ण किया गया है। कुछ दृश्य जातक कथाओं से भी लिए गए हैं। प्रमुख दृश्यों में बुद्ध के जन्म, महाभिनिष्क्रमण, संबोधि, धर्मचक्र प्रवर्तन, माया का स्वपन, मार विजय आदि है। नागार्जुनीकोंड स्तूप की प्रमुख विशेषता आयकों का निर्माण है। आयक एक विशेष प्रकार का चबूतरा होता था। स्तूप के आधार को आयताकार रूप में बाहर की ओर चारों दिशाओं में आगे बढ़ाकर बनाया जाता था। नागार्जुनीकोंड के आयकों पर अमरावती स्तूप की ही भांति अलंकृत शिलापट का कला सौंदर्य दर्शनीय है। तक्षण की ऐसी स्वच्छ ऐसी स्वच्छता, सच्चाई एवं बारीकी, संपूजन की निपुणता, वस्त्राभूषणों का संयम एवं मनोहर रूप आदि अन्यत्र मिलना कठिन है। यह आंध्र शिल्प की चरम परिणति को सूचित करते हैं। तो हमने पढ़ा भी नागार्जुनीकोंड का स्तूप। अब हम पढ़ते हैं धामेक स्तूप कहाँ स्थित है। धामेक, धामेक को धमेक भी कहा गया है, धामेक भी कहा गया है, ठीक है। तो धामेक स्तूप का एक स्तूप एक वृहद स्तूप है जो उत्तर प्रदेश राज्य के सारनाथ में स्थित है। यह एक बौद्ध धार्मिक स्थान है। धामेक स्तूप का निर्माण 500 ईस्वी में मौर्य साम्राज्य के सम्राट अशोक द्वारा दो सौ उनचास ईसा पूर्व में बनवाए गए एक पूर्व स्तूप के स्थान पर किया गया था। तो मौर्य सम्राट अशोक के बारे में भी हम पहले काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। धामेक स्तूप की नींव मौर्य शासन में अशोक के द्वारा डाली गई तथा इस स्तूप का निर्माण कुषाण काल में हुआ। धामेक स्तूप का निर्माण कार्य पूरा गुप्त काल में हुआ। तो प्रारंभ अशोक के काल में हुआ तथा निर्माण का कार्य है वह पूरा होता है गुप्त काल में, ठीक है। धामेक स्तूप का लेख निम्नलिखित राजवंशों की जानकारी प्रदान करता है। किस किस की जानकारी प्राप्त कर, प्रदान करता है? गौतम बुद्ध के बारे में, अशोक तथा मौर्य काल के बारे में, कुषाण काल के बारे में और गुप्त काल के बारे में। तो कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि धामेक स्तूप के लेख से किन राजवंशों की जानकारी प्राप्त होती है? गौतम बुद्ध, अशोक तथा मौर्य काल, कुषाण काल और गुप्त काल, ठीक है। इस स्तूप में गौतम बुद्ध से जुड़ी निशानियां रखी गई हैं। यहाँ पास में ही एक अशोक स्तंभ भी है। ऐसा माना जाता है कि डियर पार्क में स्थित धामेक स्तूप ही वह जगह है जहाँ भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति के बाद अपने शिष्यों को पहला उपदेश दिया था। महात्मा बुद्ध के उपदेश हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। यहीं पर उन्होंने आर्य अष्टांग मार्ग की अवधारणा को बतलाया था, जिस पर चलकर व्यक्ति मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। इस स्तूप को छह बार खड़ा किया गया, इसके बावजूद इसका ऊपरी हिस्सा अधूरा ही रहा। यह सारनाथ की सबसे आकर्षक संरचना है। इसका आकार सिलेंडर के आकार का है। शिलापट कनिंघम ने सर्वप्रथम इस स्तूप के मध्य खुदाई कराकर लगभग तीन फुट नीचे एक शिलापट प्राप्त किया था। इस शिलापट पर सातवीं शताब्दी की लिपि में ये धर्महेतु प्रभा मंच प्रभुआ मंच ये धर्महेतु प्रभुआ मंच अंकित था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने नागार्जुनीकोंडा स्तूप तथा धामेक स्तूप के बारे में जानकारी प्राप्त की और अमरावती तथा सांची के स्तूप के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। तो इसी प्रकार से आपको और भी वीडियोस हम दिखाएंगे, हम आपको अच्छे से पढ़ाएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।